उपनगर ग्वालियर के हजीरा थाना क्षेत्र के सुभाष नगर इलाके में 10 फरवरी की रात चोरी की दो सनसनी वारदातों को अंजाम देने वाले दिल्ली की गैंग के सदस्यों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। लेकिन इस सनसनीखेज चोरी का मास्टरमाइंड फिलहाल फरार है। आरोपियों के कब्जे से आई ट्वेंटी कार और बत्तीस हजार की नकदी भी मिली है। लेकिन 60 लाख की हुई इस चोरी में अधिकांश माल मास्टरमाइंड के पास है, जो कि फिलहाल फरार बना हुआ है। इनमें तीन बदमाश दिल्ली के रहने वाले हैं, जबकि एक बदमाश कोलकाता का रहने वाला है। पुलिस अधीक्षक अमित सांघी ने बताया कि चोरी की सनसनीखेज वारदात को अंजाम देने के बाद मौके पर निरीक्षण किया गया था। घटना स्थल पर आधी रात को कार में चार युवक देखे गए थे। टोल प्लाजा और मौके पर मिली कार के सीसीटीवी फुटेज में कार के मॉडल में तो समानता थी, लेकिन उनके नंबर अलग अलग थे। हालाँकि कार पर लगे स्टिकर एवं अन्य सामान वगैरह एक ही निकला। इसी आधार पर पुलिस इन बदमाशों को तलाशते हुए दिल्ली तक पहुँची। यह कार दिल्ली के एक बड़े कारोबारी के नाम पर थी। जब कारोबारी से पुलिस ने पूछताछ की तो उसने बताया कि उसने इस कार को OLX पर बेच चुका है। तब कार के दूसरे मालिक की तलाश शुरू की गई। इसके बाद पुलिस ने संगम बिहार जहांगीरपुरी इलाके में तीन बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया।
और जो इसमें कहानी पकड़ने की जो है वो इस प्रकार है कि जिस दिन ये नकबजनी हुई उसके बाद सबसे पहले सीसीटीवी कैमरों को खंगाला गया तो उसमें एक आई ट्वेंटी कार हमको नजर आई और उसी प्रकार की एक आई ट्वेंटी कार और भी कई कैमरों में नजर आई, परंतु उसमें दोनों में कुछ समानताएँ दिख रही थी और उस आधार पे हमने टोल बैरियर में देखा तो टोल बैरियर का नंबर और जो हमको घटना स्थल के आसपास दिख रही थी उसका नंबर इसमें अंतर था, परंतु गाड़ी में समानता थी। तो हम टोल बैरियर के नंबर को देखते हुए हमारी टीम आगे गई और जब आगे गई तो पूरा नंबर क्लियर हुआ। इस नंबर का जब रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन चेक किया गया तो ये जिस ओनर के नाम पे था उस ओनर तक पुलिस गई। पता चला कि इस गाड़ी को उसने सेकंड किसी को बेच दिया है OLX पे। OLX के ऑफिस फरीदाबाद से जब जानकारी ली गई तब ये पता चला कि इसका जो सेकंड ओनर है वो दिल्ली में ही है और उसने अभी गाड़ी ट्रांसफ़र नहीं कराई है। इसी बीच में हमको कुछ ग्राउंड इसमें दिल्ली से अभी तीन आरोपी पकड़े गए हैं, जिसमें एक कलकत्ता का है, दो दिल्ली के रहने वाले हैं और एक इसका जो मास्टरमाइंड है दिल्ली का रहने वाला वो अभी हाथ नहीं आया, जिसके लिए हमारी एक टीम अभी दिल्ली में ही है। इसमें दिल्ली पुलिस ने भी ग्वालियर पुलिस की काफ़ी मदद की।